तो हेलो दोस्तों कहसे वह बहुत है तो दोस्तों मैं आपको बताओं कि पांच तारिक को मैं रिट लिष्ट लगी थी और साम के टाइम ही वह रिजेक्ट हो गई थी क्योंकि समें कुछ तुरूड या पाई गई थी जो तुरूड या थी वह मैंने आपको बता भी दी थी अपनी प्रीश वीडियो में चलो इस ब दाले नहीं पर ऐसा नहीं हो सकता पर स्टुडाइट ने तो दाले होंगे लेकिन सिस्टम ने पीक अप नहीं किये सायर लेकिन चलो किसी भी कारणवास कुछ तुरूटी आ रही थी तो उनिवर्स्टी ने देखा कि मतलब कुछ कॉलीज और कॉर्स सो नहीं हो रहे तो ऐसे बच्चे जिनके पास मेंसिज आया है वो साम तक अपने कॉलीज और कॉर्स कुछ भी हो मतलब इन दोनों में से कोई एक मिस हो तो उनको जाकर अपना खेल कर दे साम तक यह साम तक यूनिवर्स्टी ने मौका दिया है यह अंति मौका है कि साम तक ऐसे स्टुडेंट जिनके कोर्स और मतलब कोर्स और कोलीज ऐसे चातत जिनके कोर्स और कोलीज रिजिस्ट्रेशन फों में सो नहीं हो रहे थे उनके लिए अंति मौका है कि में अपने यह दोनों चीज यह कंफर्म कर ले और फिल कर दे दोस्तों मैं आपको एक बार और कहना चाहूँगा कि यह चीज सबके लिए नहीं है यह उनी बच्चों लिए है जिनके पास युनिवस्टी ने मैसेज गया है अब बहुत बच्चे पुछ रहे हैं कि सर मेरिट लिस्ट कब लगी तो उसके लिए अगर एक नजर डालू मेरिट लिस्ट की लगबग आज साम तक तुरूटी सही होनी है और जल्दी तुरूटी सही हो जाए अब दोस्तों कुछ बच्चों के कमेंट यह भी आ रहे है कि सर अगली मेरिट लिस्ट कब लगी यानि कि दूसरी जो ओपन मेरिट लगने हो कब लगी तो उन्हें भी बता दू कि मैं अभी दो दिन तो पहली मेरिट लिस्ट भी नहीं लग दोस्तों वह तो मैंने आपको बतायों कि अधी मेरिट लिए म में कम से कम दो तो कैसे लगा व्यूदियो करके जुरूर बता करहा आधा थेिट्च वाहीं तो चलितों मिलता हूँ आपको अपनी नई वीडियो में अपडेट के लिए हम से जुडे रही है और चैनल को स्चि कीजिए तब तके लिए धन्यवाद जाहिन नहीं है देर सब्सक्राइब तो मैं चैनल और अल्सो प्रेस दिस बेल आइकान